हमीरपुर नगर परिषद क्षेत्र में रहने वाले लोगों को अब अपने पालतू कुत्तों का रजिस्ट्रेशन करवाना अनिवार्य होगा। नगर परिषद हमीरपुर के द्वारा नगर परिषद क्षेत्र में पालतू कुत्तों को रजिस्टर्ड कर उनको टोकन नंबर तक दिए जाएंगे, ताकि शहरी क्षेत्र में आवारा कुत्तों की तादाद की भी जानकारी हो सके और लोगों को उनके भय से बचाया जा सके। नगर परिषद द्वारा इसके लिए 500 रुपये रजिस्ट्रेशन फीस के अलावा प्रतिवर्ष रिन्यूअल फीस के तौर पर 250 रुपये वसूला जाएगा। नगर परिषद कार्यकारी अधिकारी अंकित गुप्ता ने पुष्टि करते हुए बताया कि आगामी दिनों में पूरी रूपरेखा तैयार कर इस कार्रवाई को अमली जामा पहनाया जाएगा। वहीं उन्होंने नगर परिषद क्षेत्र में आवारा कुत्तों की धरपकड़ कर उनके वैक्सीनेशन करवाने की बात कही। हमीरपुर नगर परिषद में पालतू कुत्तों की पूर्ण जानकारी अब नगर परिषद कार्यालय में देना अनिवार्य किया गया है। हाल ही में नगर परिषद की मासिक बैठक के दौरान इसको लेकर विस्तृत चर्चा की गई और म्युनिसिपल कॉरपोरेशन एक्ट के तहत नगर परिषद क्षेत्र में इसे अमली जामा पहनाने पर मोहर लगाई गई। हमीरपुर नगर परिषद के द्वारा अब इसको लेकर पूरी तैयारियां कर ली गई हैं। नगर परिषद के द्वारा बाकायदा अब पालतू कुत्तों को टोकन नंबर मुहैया करवाया जाएगा और पालतू कुत्ते से संबंधित सभी जानकारियां उसके मालिक से रजिस्ट्रेशन के समय ली जाएगी, जिसमें टीकाकरण सहित अन्य जानकारियों को शामिल किया गया है। नगर परिषद कार्यकारी अधिकारी अंकित गुप्ता ने बताया कि शहरी क्षेत्र में पालतू कुत्तों की रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए बैठक में विस्तृत चर्चा की गई और निर्णय लिया गया कि 500 रुपये रजिस्ट्रेशन फीस पालतू कुत्तों के मालिकों से वसूली जाएगी। साथ ही हर वर्ष इसके रिन्यूअल में भी करवाना होगा, जिसकी फीस 250 निर्धारित की गई है। उन्होंने बताया कि रजिस्ट्रेशन करवाते वक्त पशु चिकित्सक का प्रमाण पत्र लाना भी अनिवार्य किया गया है। उन्होंने बताया कि इसके अलावा नगर परिषद में आवारा कुत्तों की धरपकड़ कर उनकी नसबंदी करने के कवायद जल्द शुरू की जाएगी, ताकि लोगों को उनके भय से छुटकारा दिलवाया जा सके।
डॉग्स के लिए भी फैसला लिया गया है कि जल्दी से जल्दी इनकी स्टरलाइजेशन और वैक्सीनेशन कराई जाए, जितने भी स्ट्रे डॉग्स बाहर शहर में घूम रहे हैं। और दूसरा ये है कि हमारे जो डोमेस्टिक डॉग्स हैं जितने भी, उनकी रजिस्ट्रेशन भी करनी है। इसके लिए रजिस्ट्रेशन फ़ीस हाउस ने तय की है, जो कि अगर फर्स्ट टाइम जब रजिस्ट्रेशन होगी डोमेस्टिक डॉग्स की तो 500 रुपीज़ हमने तय किया है। और हर साल के बाद उसको दोबारा रजिस्ट्रेशन करानी पड़ेगी, जिसमें कि वो वेटनरी डॉक्टर के द्वारा एक ऑथराइजेशन आएगा, उसके बाद रजिस्ट्रेशन होगी। और एक साल के बाद ये रजिस्ट्रेशन फ़ीस आधी कर दी जाएगी, 250 रुपया प्रतिवर्ष की जाएगी।
हाँ, कब से इम्प्लीमेंट कर रहे हैं सर इसको, कब तक?
इसको हम जल्दी इम्प्लीमेंट कर देंगे। इसमें अभी कुछ कागजी कार्रवाई हमें और करनी है, तो इसे 2-3 हफ्ते का भी हमें समय लगेगा, उसके बाद इम्प्लीमेंट हो पाएगी।
Himachalplusnews के लिए हमीरपुर से ब्यूरो रिपोर्ट।